Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी चीज़ लेके आई हूँ। दोस्तों, आज मैंने आपके टेस्ट के साथ साथ हेल्थ का भी बिल्कुल ध्यान रखा है और ऐसी मैं recipe लेके आई हूँ जिसको खाने के बाद आप टेस्ट तो इसका बिल्कुल भी नहीं भूल पाओगे। और ये बच्चों के टिफ़िन में तो जाएगी सही, और कोई भी किट्टी पार्टी है उसमें ये आप स्नैक और ब्रेकफास्ट जो है बहुत ही अच्छे से बना पाओगे और काफ़ी झटपट से बन जाएगा दोस्तों, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए बना लेते हैं हम सूजी का स्पेशल नाश्ता। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पेन ले लिया है, पेन को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद मैंने इसमें एक ग्लास पानी डाल दिया है दोस्तों। पानी को भी हम अच्छे से बॉइल्ड होने देंगे। अब मैं यहाँ पे टेस्ट के लिए इसमें आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। अगर आप नमक कम खाते हैं तो इससे आधा चम्मच से थोड़ा और कम डाल दीजिएगा दोस्तों। आधा चम्मच नमक डालने के बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ चिली फ्लेक्स, क्योंकि हम इसमें लाल मिर्ची का बहुत ही कम यूज़ करेंगे दोस्तों। तो यह मैंने आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। अब पानी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। एक उबाल आना ज़रूरी है दोस्तों इसमें। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। ये देखिए अच्छे से उबाल आ चुका है। तो इस स्टेज पे मैं यहाँ पे आधा कटोरी मैंने यहाँ पे लिया है सूजी। सूजी को मैंने अच्छे से छान लिया था और ये फाइन सूजी है दोस्तों। अगर आपके पास ज़्यादा मोटी है तो आप इसे मिक्सी में चलाकर पतली भी कर सकते हैं थोड़ी, और बिल्कुल बारीक सूजी भी कर सकते हैं दोस्तों। इस तरह से आप इसे कंटिन्यू हिलाते रहिएगा, इसका पानी पूरा ऑब्जॉर्व हो जाएगा और ये एक डो फॉर्म में आ जाएगा फ्रेंड्स, देख सकते हैं। इस तरह से आप इसे कंटिन्यू हिलाते रहिएगा। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं जिससे कि ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैंने अपने मनपसंद की वेजीज ले ली है, पत्ता गोभी ली है, गाजर ली है और शिमला मिर्ची ली है। इन्हें अच्छे से मैंने कद्दूकस कर लिया है दोस्तों, देख सकते हैं आप इस तरह से। यहाँ मैंने शिमला मिर्ची, लहसुन, हरी मिर्ची, प्याज, पत्ता गोभी और गाजर को अच्छे से किस लिया था। अब मैं यहाँ पे बिल्कुल कम तेल ले रही हूँ, एक चम्मच मैंने यहाँ पे तेल लिया है दोस्तों। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसमें मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर ली है, लहसुन की गुलिया ऐड कर ली है फ्रेंड्स। जो आपको सब्जी पसंद है वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं ताकि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन और हाई रिच ये ब्रेकफास्ट होता है, सब मिल सकेगा। प्याज को भी हम इस तरह से सौते कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे शिमला मिर्ची डाल दी है दोस्तों, और यहाँ पे किसी भी मैंने पत्ता गोभी भी ऐड कर ली है फ्रेंड्स। गाजर को भी अच्छे से किसके डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे हरे मूंग लिए थे, इन्हें राइट नाइट में ही हमने गला कर रख दिए थे और इसे बॉईल करके सुबह इस तरह से यूज़ में ले रहे हैं दोस्तों। तो ये बॉइल्ड हरे मूंग है। ऊपर से मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया आधा चम्मच, और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पे काली मिर्ची पाउडर लिया है, जिससे कि टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है दोस्तों। ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया तो तेल लगा के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स है तो निकल जाएंगे फ्रेंड्स। तेल लगा लीजिएगा ताकि आपके हाथों पे ही चिपके ना। अब हम इसकी छोटी छोटी सी नींबू जैसी बॉल्स निकाल लेंगे दोस्तों। ये देखिए इस तरह से। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और हेल्दी ब्रेकफास्ट अगर हम करते हैं तो हमारा पूरा दिन अच्छा भी निकलता है और हमारी हेल्थ भी बहुत ही ज़्यादा सही रहती है फ्रेंड्स। इस तरह से हम कटोरी शेप में इसे बना देंगे और अब इसकी स्टफिंग भरेंगे जैसे मोमोज़ में भरते हैं दोस्तों। इसमें आपकी सारी वेजेस आ जाएगी और बच्चों और बड़ों को सभी को ये बहुत पसंद आएगा दोस्तों। उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि इसमें आपने क्या क्या ऐड किया है और टेस्ट इसका बिल्कुल लाजवाब होगा। इस तरह से हम दोनों तरफ से इसे कवर कर लेंगे और अच्छे से प्रेस करके इसे एक बॉल बना लेंगे दोस्तों, इस तरह से राउंड राउंड। ये देखिए मैं और बनाकर बता देती हूँ आपको। इस डो से चार से पाँच बन चुके थे हमारे। ये देखिए इस तरह से स्टफिंग कर दी है मैंने। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं दोस्तों। एक बार आप इस नाश्ते को बनाकर देखेंगे तो बार बार आप इसे ही बनाना चाहेंगे। और इसमें हमने ऐसी कोई भी चीज़ नहीं ऐड की है जो अनहेल्दी हो हमारे लिए। इस तरह से मैंने ये एक एक करके सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं दोस्तों। इस तरह से आप पहले बोल बना लीजिएगा, उसके बाद इसमें स्टफिंग भर दीजिएगा तो बिल्कुल भी आपकी स्टफिंग खुलेगी नहीं फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। अब उसी पैन में मैंने यहाँ पे एक चम्मच तेल और लिया है। अच्छे से इसे गर्म होने देंगे फ्रेंड्स। उसके बाद मैं यहाँ पे जीरा ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा इसमें। अब यहाँ पे अच्छे से कलर आ जाए हमारे नाश्ते का और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी रहे, उसके लिए मैंने यहाँ पे बिल्कुल एक पिंची मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड किया है दोस्तों। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है क्योंकि अंदर भी उसमें नमक है। ये देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है तेल। इस स्टेज पे मैं वो सारे ऐड कर दूंगी इसमें जो बॉल्स मैं बनाकर रखी थी, देख लीजिए फ्रेंड्स। अब उलट पुलट करके ये सारे हम अच्छे से क्रिस्पी होने तक इस तरह से फ्राई कर लेंगे दोस्तों। देख सकते हैं आप बिल्कुल कम तेल में डिश बनकर तैयार हो चुकी है। ये recipe बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। और बनाना तो इसे पाँच मिनट में ही आ जाता है दोस्तों, इतना कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। देख लीजिए दोनों साइड अच्छे से फ्लिप करके और इसके किनारे भी मैंने इस तरह से अच्छे से फ्राई कर लिए फ्रेंड्स। कलर भी आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है इसका।
ये recipe बनकर तैयार है। ऊपर से आप धनिया इसमें गार्निशिंग कर दीजिए। और आपको जो चटनी पसंद है आप उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे टोमेटो केचप लिया है। सॉस और दही के साथ आप इसे खाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेगा दोस्तों। चटनी भी आप बना सकते हैं हरे धनिए की या फिर खट्टी मीठी चटनी, जो आपको पसंद हो दोस्तों। recipe पसंद आई है तो ऐसी recipe मैं आपके लिए आगे भी लेती रहूँगी। Thank you so much for watching my video. इसे एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए।